अस्सलाम वालेकुम। Exercise 3.4 question number 3 solve करते हैं। Using componendo and dividendo theorem find the values of the following. तो हमारे पास नीचे दो टर्म्स हैं जो कि आपस में प्लस हो रहे हैं, उनकी वैल्यू फाइंड करनी है और हमें x के इंफॉर्मेशन गिवन है। यहाँ पर अगर हम देखें तो इसके अंदर यहाँ पर x के साथ थ्री प्लस भी हो रहा है और नीचे माइनस भी हो रहा है, थ्री वाई प्लस भी हो रहा है और थ्री वाई माइनस भी हो रहा है। और इसके लिए जब हम काम करेंगे, जो हमारे पास x है, दोबारा हम इसको लिखेंगे इस तरह से ब्रेक करके x is equal to, अब सिक्स वाई स्क्वायर को मैं लिख लेता हूँ three y multiply two y over y minus z. इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि थ्री और टू मल्टीप्लाई होंगे, थ्री टू ज़र सिक्स, वाई ओवर वाई मल्टीप्लाई होगा तो वाई स्क्वायर, तो यही चीज़ दोबारा से बन जाती है। इसको इक्वेशन नंबर वन का नाम दे देता हूँ, इसकी ज़रूरत पड़ेगी हमें बाद में। अब जो फर्स्ट टर्म है इसके लिए जब हम काम करेंगे तो थ्री वाई की हमें ज़रूरत है, तो इस वजह से जो यहाँ पर x है उस x के नीचे हम लिख लेते हैं x ओवर, अब यहाँ पर थ्री वाई मल्टीप्लाई हो रहा है तो इस साइड जाके ये डिवाइड हो जाएगा, तो थ्री वाई इज इक्वल टू ऊपर रह जाएगा two y over y minus z, ये रह जाएगा। अब यहाँ पर Componendo Dividendo theorem अप्लाई करते हैं तो ये आ जाएगा x plus three y over x minus three y is equal to, इस तरह यहाँ पर भी Componendo Dividendo theorem अप्लाई होगा तो ये आएगा टू वाई प्लस नीचे वाला करेंगे उसके साथ y माइनस जी को एक दफ़ा प्लस किया और टू वाई से इसको माइनस बी किया, ब्रैकेट लगाना ज़रूरी है। अब ब्रैकेट मैं ख़त्म कर देता हूँ, तो ब्रैकेट का फ़ायदा ये था कि अब देखिए two y plus y minus z ऊपर में कोई चेंज नहीं है ब्रैकेट ख़त्म करके, लेकिन नीचे देखें मैं लिखता हूँ टू वाई माइनस, अब ब्रैकेट ख़त्म कर रहा तो माइनस वाई माइनस जी था तो अब ये क्या बन जाएगा, प्लस जी बन जाएगा। अब इनको प्लस माइनस करते हैं तो ये आ जाएगा x plus three y over x minus three y is equal to, अब three y plus one y is two y plus one y is three y minus z, और नीचे देखें टू वाई माइनस वन वाई तो यहाँ से आ जाएगा वन वाई, यानी वाई आ जाएगा प्लस जी। इसको हमने इक्वेशन नंबर टू का नाम दे दिया। अब हम इक्वेशन नंबर वन की तरफ दोबारा चलते हैं। From इक्वेशन नंबर वन। अब देखिए यहाँ पर जिस तरह हमने यहाँ पर x के नीचे थ्री वाई डिवाइड किया था, अब ये जो टू वाई है अब हमें ये डिवाइड करना है x के नीचे, और वो क्यों? क्योंकि यहाँ पर अब इस सेकंड टर्म के लिए काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर x plus two y over x minus two y, जब हम Componendo Dividendo theorem अप्लाई करेंगे तो टू वाई प्लस भी होगा और माइनस भी होगा, तो इस वजह से ये x के नीचे टू वाई चला जाएगा। तो x over two y is equal to वहाँ पर क्या रह गया है, थ्री वाई रह गया है ओवर, और यहाँ पर क्या रह चुका है जो ऑलरेडी पहले से मौजूद था यानी y माइनस z। अब Componendo Dividendo theorem अप्लाई कर दें, x over x plus two y और x के साथ ये टू वाई माइनस भी कर दें, तो इसी तरह ऊपर three y plus y minus z over three y minus y minus z. Now this is equal to three y plus y minus z और नीचे ब्रैकेट ख़त्म करते हैं तो थ्री वाई माइनस वाई रह जाएगा और प्लस z बन जाएगा। तो अब हमारे पास आ जाता है x plus two y over x minus two y is equal to three y plus one y four y minus z over two y minus one y is two y plus z. इसको हमने इक्वेशन नंबर थ्री का नाम दे दिया। अब क्योंकि दोनों टर्म्स जो ऊपर हैं वो आपस में प्लस हो रहे हैं तो हमने ऐड करना है इन दोनों इक्वेशंस को। Adding equation number two and equation number three. Equation number two की लेफ्ट साइड पे है x plus three y over x minus three y, यानी ये मैंने कौन से वाला लिखा है, मैं असल में इसके लिए काम करना चाह रहा हूँ जिसका अभी हमने फाइंड करना है। देखिए ये जो ये वाला है इसको मैंने लिखा, अब इसके साथ ये लिखूंगा, तो ये जब लिखूंगा तो इसकी वैल्यू भी मैं पुट करूंगा राइट साइड में, ये लेफ्ट साइड पे है। तो अब इक्वेशन नंबर टू और थ्री, इक्वेशन नंबर टू के लेफ्ट साइड में ये है, इक्वेशन नंबर थ्री के लेफ्ट साइड पे ये है, इन दोनों को मैं प्लस करूंगा, तो plus x plus two y over x minus two y is equal to, अब इक्वेशन नंबर टू के राइट साइड पे है थ्री वाई माइनस जी over y plus z। और इक्वेशन नंबर थ्री के राइट साइड पे हमारे सामने है ये four y minus z over two y plus z। एक बात जहन में रखें, ये जो ऊपर जिस तरह मैं सॉल्व कर रहा हूँ इसी तरह आप कॉपी उठाएं, पेन उठाएं और लिखते जाएं, और बार बार स्क्रीन क्योंकि ऊपर नीचे है तो आपके सामने पेज होगा, तो जो जिस इक्वेशन का मैं हवाला दूंगा उस इक्वेशन को आप वहाँ पर आ, देख सकते हैं अपने कॉपी में कि आपने ऊपर कौन सी इक्वेशन में क्या लिखा है, और इस तरह से आप उसको देख सकते हैं। और उस वक्त आप वीडियो को स्टॉप कर लिया करें और अपना काम साथ साथ करते जाएं। अब इन दोनों का हमने क्या करना है, एलसीएम लेना है। तो एलसीएम लेंगे तो नीचे आ जाएगा y plus z into two y plus z। तो अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, यानी three y minus z multiply होगा टू वाई प्लस z, और उसके बाद है प्लस, अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा y plus z into four y minus z। तो अब ये आ जाएगा हमारे पास, मल्टीप्लाई करते हैं, पहले थ्री वाई से मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा six y square plus three y z, अब z मल्टीप्लाई होगा माइनस टू वाई जी, और अब ये इस z के साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस z स्क्वायर। आगे अब ये y मल्टीप्लाई होगा तो फोर वाई स्क्वायर इसके साथ मल्टीप्लाई हुआ, अब माइनस z के साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस वाई जी, और यहाँ पर अब z मल्टीप्लाई होगा प्लस फोर वाई जी, और z और z के साथ मल्टीप्लाई होगा तो minus z square over y plus z into two y plus z। अब ये आ जाएगा six y square plus four y square, तो ये आ जाएगा टेन वाई स्क्वायर। अब वाई जी वाली term plus three y z minus two y z, तो ये आ जाएगा वन वाई जी, तो वन वाई जी और minus one y z cancel out हो जाएंगे, यानी ये दोनों जो प्लस होंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे इस माइनस वाई जी के साथ, और हमारे पास वाई जी यही एक टर्म रह जाती है, यानी plus फोर वाई जी और उसके बाद है ये माइनस जी स्क्वायर और ये माइनस जी स्क्वायर है तो ये आ जाएगा minus two z square over y plus z into two y plus z. अब हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा, यानी किसका, x plus three y over x minus three y plus x plus two y over x minus two y is equal to, अब ऊपर से टू कॉमन लिया जा सकता है, टू कॉमन लेंगे तो ये रह जाएगा five y square plus two y z minus z square over y plus z into two y plus z. अब जो क्वेश्चन बुक के अंदर है उसके मुताबिक हमारा ये solution है। आ, अगर बुक में कोई साइन कोई और डला हुआ है तो उसके मुताबिक थोड़ा सा उनका आंसर चेंज है जहाँ पर भी आ, है, लेकिन बुक का आंसर गलत है। ये जो स्टेटमेंट और ये जो वैल्यूज़ गिवन है इसके मुताबिक बुक में आ, ये वाले जो टर्म है ये नहीं है, ये वाले टर्म नहीं है, बाकी सेम हमारा आंसर है। तो ये बुक का आंसर गलत है। मेरे solution में इसको मैंने कितनी दो तीन दफ़ा उसको चेक किया हुआ है, तो मेरे इस solution में कोई मसला नहीं है, कोई गलती नहीं है। हाँ, अगर गलती हो सकती है तो वो बुक वाले की हो सकती है, मे भी उन्होंने इस तरह से सॉल्व किया हो कि ये प्लस जी स्क्वायर है और ये भी माइनस जी स्क्वायर, ये माइनस जी स्क्वायर। अगर एक को हम प्लस कंसिडर कर लें तो फिर ये माइनस जी और प्लस जी कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो फिर हमारा ये जी गायब हो सकता है। लेकिन फ़िलहाल हम इसको इस वजह से कंसिडर करेंगे कि solution के मुताबिक इसमें कोई गलती नहीं है, लेकिन बुक के आंसर के मुताबिक ये नहीं है, सिर्फ ये वाले टर्म उसमें ज़्यादा है मेरे आंसर में। अब क्वेश्चन नंबर थ्री का सेकंड पार्ट सॉल्व करते हैं। L minus two m over L plus two m minus L minus five p over L plus five p if L is equal to ten m p over m plus p. तो सेम जिस तरह हमने क्वेश्चन नंबर वन था आ, किया था उसी तरह हमने ब्रेक कर ब्रेकिंग करनी है L की, यानी L is equal to, इसको मैं कर देता हूँ two m multiply five p over m plus p. हमने ऐसे क्यों किया? इस तरह से कि यहाँ पर आ, L के साथ क्या प्लस माइनस हो रहा है, टू एम प्लस माइनस हो रहा है। तो हमने टू एम बनाया, तो टू एम बना के हमने इसके साथ क्या मल्टीप्लाई किया, फाइव मल्टीप्लाई किया तो टेन एम बन गया। तो p क्योंकि यहाँ पर साथ था तो मैंने फाइव के साथ p लिख दिया फाइव पी, यानी टू एम मल्टीप्लाई फाइव पी, तो टू और फाइव मल्टीप्लाई होंगे तो ये ये वाला टेन बन जाएगा, और इस तरह ये m और p मल्टीप्लाई होंगे तो एम पी भी साथ आ जाएगा। तो इस तरह हमारे क्वेश्चन में कोई चेंज भी नहीं आया। तो इसको हम इक्वेशन नंबर वन का नाम दे देते हैं। और यहाँ पर अब हम क्या करते हैं, आ, इस पार्ट के लिए ये जो फर्स्ट पार्ट है यहाँ पर टू एम जो यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है वो यहाँ पर नीचे डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा two m is equal to क्या रह गया है five p over m plus p. अब हम इसके ऊपर Componendo Dividendo theorem अप्लाई करते हैं तो ये आ जाएगा L प्लस टू एम और एक दफ़ा माइनस करेंगे L minus two m over ऊपर है फाइव पी, इसके साथ प्लस करेंगे नीचे वाला यानी m प्लस पी, और जो ब्रैकेट में है इसी तरह फाइव पी से माइनस बी करेंगे m प्लस पी को। अब ब्रैकेट ख़त्म कर देते हैं तो ये आ जाएगा five p plus m plus p over five p minus, bracket ख़त्म करेंगे तो अंदर वाला साइन प्लस था माइनस हो जाएगा, माइनस एम माइनस पी हो गया। अब ये आ जाएगा five p plus one p six p plus m, और इसी तरह five p minus one p is four p minus m रह गया। तो ये है L plus two m over L minus two m componendo dividendo theorem apply करने के बाद। लेकिन एक स्टेप हमने एक और करना है, वो इस तरह से। अब फर्स्ट पार्ट में देखें, यहाँ पर ऊपर हमारे पास क्या है, माइनस वाली टर्म ऊपर है और प्लस वाली टर्म क्या है वो नीचे है, तो हमारे पास उलट है, तो हम invertendo theorem अप्लाई करेंगे तो उलट कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे पास प्लस वाली टर्म ऊपर है, माइनस वाली नीचे है। Now applying invertendo theorem, invertendo theorem apply करेंगे तो उलट कर देंगे, तो L minus two m over L plus two m, ऊपर वाला नीचे लिख दिया, नीचे वाला ऊपर लिख दिया, और इस तरह यहाँ पर भी फोर पी माइनस एम ऊपर लिख दिया और सिक्स पी प्लस एम को नीचे लिख दिया। इसको अब हमने इक्वेशन नंबर टू का नाम दिया। अब from equation number one L over five p लिखेंगे हम, क्यों इस तरह से लिखेंगे। अब इक्वेशन नंबर वन के ऊपर नजर दौड़ाएं, यहाँ पर सेकेंड टर्म में L के साथ 5p प्लस माइनस हो रहा है, तो इक्वेशन नंबर वन से हमने क्या किया, 5p को पहले हमने 2m को यहाँ पर डिवाइड किया था, अब हम 5p को डिवाइड करेंगे इस L के नीचे तो 2m रह जाएगा। तो ये आ जाता है 2m यहाँ पर रह गया है, 2m over m plus p। अब Componendo Dividendo theorem अप्लाई करेंगे तो L plus five p over L minus five p is equal to L, बल्कि यहाँ पर हमारे पास 2m है तो 2m प्लस नीचे वाला हम प्लस करेंगे और फिर माइनस करेंगे 2m minus m plus p। अब ब्रैकेट ख़त्म कर दें, 2m plus m plus p, और नीचे जब ब्रैकेट ख़त्म करेंगे क्योंकि बाहर नेगेटिव साइन है, देखिए यहाँ पर नेगेटिव साइन है, तो अब अंदर वाले साइन चेंज हो जाएंगे तो माइनस एम पी हो जाएगा, एम हो जाएगा और माइनस पी हो जाएगा। Now L plus five p over L minus five p is equal to two m plus one m three m plus p over two m minus one m, तो एम आ जाएगा माइनस पी। अब इसी तरह invertendo theorem में अप्लाई करते हैं तो उलट हो जाएंगे, यूजिंग या applying invertendo theorem, L minus five p ऊपर चला गया, L प्लस फाइव पी नीचे आ गया, और इस तरह से m माइनस पी ऊपर चला गया और थ्री एम प्लस पी नीचे आ गया। इसको हमने इक्वेशन नंबर थ्री का नाम दिया। अब हमने क्या करना है, फाइनल सॉल्यूशन की तरफ जाना है। ये जो दो टर्म्स हैं, ये और ये, इन दोनों के की वैल्यूज़ हमारे पास आ चुकी है, लेकिन इनके बीच में कौन सा साइन है, इनके बीच में माइनस साइन है। तो इसका मतलब ये है कि हम इससे ये वाला माइनस करेंगे। तो अब इस स्टेप पे आ जाएंगे। Now subtract equation number three from equation number two, तो ये आ जाएगा L minus two m over L plus two m minus लिखेंगे L minus five p over L plus five p is equal to, अब हम जब वैल्यूज पुट करेंगे तो क्या आएगा, four p minus m over six p plus m minus ये आ जाएगा m minus p over three m plus p. तो अब हमारे पास फाइनल Solution की तरफ जाएंगे। अब इनका हमने क्या करना है, एलसीएम लेना है। माइनस करने के लिए हमने क्या करना है, एलसीएम लेना है। तो एलसीएम लिखेंगे six p plus m into three m plus p या एम प्लस थ्री एम एक ही बात है, प्लस में आगे पीछे लिखने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दोनों में शुरू में पी मैंने लिख दिया है, इस वजह से मैंने पी को पहले लिख दिया है। तो अब क्या होगा, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, यानी four p minus m multiply three m plus p minus sign है, और इस तरह अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा m minus p multiply six p plus m. अब ब्रैकेट्स ऊपर वाले ख़त्म कर लें, नीचे वाले वैसे ही रहने दें। तो अब ये मल्टीप्लाई होगा फोर पी थ्री एम के साथ पहले ट्वेल्व एम पी लिखें या पी एम लिखें, पी एम लिख देते हैं ट्वेल्व पी एम, और अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा फोर पी, तो ये आ जाएगा four p square plus four p square. अब ये माइनस एम मल्टीप्लाई होगा तो minus three m square minus, अब ये एम पी के साथ मल्टीप्लाई होगा माइनस एम पी या पी एम, और उसके बाद ये ब्रैकेट फिलहाल मैं लगा रहा हूँ माइनस, अब ब्रैकेट की ज़रूरत हम यहाँ पर पड़ेगी, शुरू में वैसे नहीं पड़ रही थी। तो अब ये एम मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा सिक्स पी एम, और ये एम के साथ मल्टीप्लाई होगा तो प्लस एम स्क्वायर, अब ये पी मल्टीप्लाई होगा तो माइनस सिक्स पी स्क्वायर, और अब ये माइनस पी एम के साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस पी एम आ जाएगा, और इन सब के नीचे six p plus m into p plus three m. अब ब्रैकेट के अंदर हमारे पास क्या आ रहा है, इसको ज़रा सिंप्लीफाई करते हैं, फिर ब्रैकेट हम ख़त्म करेंगे। तो ये ट्वेल्व पी एम है माइनस पी एम है, तो ये क्या आ जाएगा, माइनस जब करेंगे तो ये आ जाएगा eleven p m plus four p square minus three m square bracket close, और फिर इस ब्रैकेट के अंदर सिक्स पी एम और माइनस पी एम करेंगे तो फाइव पी एम आ जाएगा, और प्लस M square minus six P square over इन सब के नीचे आ जाएगा सिक्स पी प्लस एम और P, P plus three M. अब ब्रैकेट ख़त्म करते हैं तो आ जाएगा eleven P plus four P square minus three M square minus, अब अंदर वाले साइन साइन क्योंकि बाहर माइनस साइन था, अब ये प्लस था माइनस हो जाएगा, ये वाला माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो minus five P M minus M square plus six P square और इन सब के नीचे उसी तरह सिक्स पी प्लस एम आ रहा है और पी प्लस थ्री एम आ रहा है। अब हम इनको प्लस माइनस करेंगे आपस में, तो सबसे पहले देखें फोर पी स्क्वायर और सिक्स पी स्क्वायर, तो ये आ जाएगा टेन पी स्क्वायर। उसके बाद हमारे पास आ रहा है minus three M square minus one M square, तो यह आ जाता है माइनस फोर एम स्क्वायर। अब यहाँ पर है eleven P minus five P, तो क्या आ जाएगा ये सिक्स पी आ जाएगा, इलेवन से फाइव माइनस हो जाएगा तो सिक्स, तो प्लस सिक्स पी एम। अब इसके नीचे क्या आएगा उसी तरह six P M plus M into P plus three M. अब ऊपर से कॉमन लिया जा सकता है टू, तो टू कॉमन लेंगे तो ये आ जाएगा five P square minus two M square plus three P M over six P plus M into P plus three M. तो ये है हमारे पास फाइनल आंसर। ये ऊपर से उसी तरह आ रहा है। ये क्या आ रहा था हमारे पास, L minus two M over L plus two M और माइनस था बीच में L minus five P M over L plus five P. तो ये है हमारे पास इसका फाइनल आंसर।
अब क्वेश्चन नंबर थ्री का थर्ड पार्ट सॉल्व करते हैं। X plus four y over x minus four y. तो पहले हम सेटिंग करते हैं uh, इस टर्म के लिए, और यहाँ पर ये चीज़ जहन में रखें कि यहाँ पर प्लस वाला वाले टर्म ऊपर है और माइनस वाले टर्म नीचे हैं। अच्छा, ये जो अब हमारे पास जो x है इसको देखें, x is equal to, अब x के साथ यहाँ पर क्या हो रहा है, प्लस माइनस क्या हो रहा है, फोर वाई। तो इसको मैं यूँ लिख देता हूँ, four y multiply z over y plus z. अब इसको आ, मैं इक्वेशन नंबर वन का नाम दे देता हूँ, या अगर हम कोई इक्वेशन इसको नाम ना भी दिया करें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप इसको डायरेक्टली भी कर सकते हैं। देखें ये फोर वाई इसके नीचे मैं लिख देता हूँ x के, तो four y is equal to z over y plus z. अब अप्लाई कर दे इसके ऊपर Componendo Dividendo theorem, तो ये आएगा x plus four y over x minus four y is equal to z plus y plus z over z minus y minus z. अब ब्रैकेट ख़त्म कर दें तो z plus y plus z over z minus, bracket ख़त्म कर दें तो y प्लस z बन जाएगा। Now this is equal to y plus two z, यानी z plus z two z, और नीचे ये z और ये z कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास क्या रह जाएगा, माइनस y। तो अब हमारे पास जो लेफ्ट साइड है यानी x plus four y over x minus four y is equal to, ये माइनस साइन मैं साइड पे लिख देता हूँ, y plus two z over y। इसको इक्वेशन नंबर टू का नाम दे देता हूँ। अब जो इक्वेशन नंबर वन है, जो मैंने नाम नहीं दिया, आप देंगे भी तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो दोबारा से फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन, यहाँ पर x is equal to four z multiply y लिख लेता हूँ ओवर, और इसी तरह जो पहले से मौजूद है y प्लस z।
अब मैंने 4z को अलग लिखा है, वो इस वजह से कि अब ये 4z मैं इस x के नीचे लेके जाऊंगा। क्यों लेके जाऊंगा? आप देखें सेकेंड टर्म को, सेकेंड टर्म में x के साथ x के साथ 4z प्लस माइनस हो रहा है। जिस तरह यहाँ पर मैंने 4y को अलग करके z को अलग करके शो किया था, अब मैंने 4 और z को मिला के अलग शो किया और y को अलग शो किया। अच्छा, ये जो पहली टर्म है इसमें ऊपर पॉजिटिव टर्म है यानी प्लस वाली टर्म है बीच में, और यहाँ पर नीचे माइनस। लेकिन यहाँ पर देखें इस वाले में ऊपर माइनस है और नीचे प्लस है। अब Componendo Dividendo theorem अप्लाई करने के लिए सेटिंग करते हैं, x over four z is equal to y over y plus z. Using componendo dividendo theorem, x plus 4z over x minus 4z is equal to y plus y plus z, ये ब्रैकेट में है, ओवर यही माइनस कर देता हूँ, y minus y plus z, bracket ख़त्म कर देते हैं, y plus y plus z over y minus, bracket ख़त्म करके अंदर वाला साइन माइनस हो जाएगा। अब प्लस माइनस कर देते हैं, y प्लस y, तो ये आ जाता है two y plus z over y minus y cancel हो गया तो माइनस z नीचे रह जाता है। और क्योंकि हमें नेगेटिव वाली टर्म जो है ना ऊपर चाहिए, invertendo theorem अप्लाई करके मैं उलट भी कर देता हूँ। तो अब ये वाली जो साइड है x माइनस फोर जी ऊपर कर दिया और x प्लस फोर जी को नीचे लिख दिया है, और इस तरह से ये माइनस z ऊपर चला गया और टू वाई प्लस z ये नीचे आ गया। इसको इक्वेशन नंबर थ्री का नाम दिया। अब इन दोनों के बीच में प्लस साइन है तो हमने इक्वेशन नंबर टू और थ्री को प्लस करना है। तो adding equation number two and equation number three. Equation number two जब हम प्लस करेंगे तो लेफ्ट साइड पे हमारे पास क्या है, x plus four y over x minus four y plus यहाँ पर है x minus four z over x plus four z. हमारे पास जो लेफ्ट साइड है यानी इक्वेशन नंबर टू के राइट साइड पे क्या आया था, ये आया था minus y plus two z over y. आप देखें इक्वेशन नंबर टू के राइट साइड पे क्या लिखा हुआ है, y plus two z over y.
और इक्वेशन नंबर थ्री के राइट साइड पे क्या आया हुआ है, minus z over two y plus z. अब सिंप्लीफाई करते हैं तो इन दोनों का एलसीएम आ जाएगा y multiply two y plus z, और इसके साथ जो नेगेटिव साइन इसके साथ भी है, इसके साथ भी है, तो मैं एक ब्रैकेट लगा देता हूँ, ये मैं माइनस माइनस कर देता हूँ, यानी माइनस बाहर लिख दिया, अब बीच में मैं प्लस लिखूंगा। अब क्या होगा, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, यानी y plus two z multiply two y plus z। अब ये माइनस था लेकिन अब मैं प्लस लिख रहा हूँ, क्यों? क्योंकि नेगेटिव साइन मैंने कॉमन ले लिया बाहर। अब z y के साथ क्या मल्टीप्लाई होगा, y, यानी y मल्टीप्लाइड बाय z। अब हम ब्रैकेट के अंदर वाली ब्रैकेट्स यानी ऊपर ब्रैकेट ख़त्म करेंगे तो ये नेगेटिव साइन बाहर ही रहे, बाहर ही रहेगा। अब मल्टीप्लाई करते हैं तो ये पहले y मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा टू वाई स्क्वायर, यानी y multiply two y, two y square हो जाएगा, और प्लस वाई z, और फिर टू z टू वाई के साथ मल्टीप्लाई होगा तो फोर वाई z, और इस तरह से two y two z z के साथ मल्टीप्लाई होगा इस वाले z के साथ तो टू z स्क्वायर आ जाएगा, और plus y z over y into two y plus z. So negative sign बाहर है। अब two y square y z plus four y z five y z plus one y z, तो six y z plus six y z, और क्या रहता है two z square plus two z square over y into two y plus z. अब ज़्यादा से ज़्यादा हम ऊपर से टू कॉमन ले सकते हैं, नेगेटिव साइन बाहर है, टू मैंने कॉमन ले लिया है, तो अब फाइनल आंसर आ जाएगा y square plus three y z plus z square over y into two y plus z. तो ये है हमारा फाइनल आंसर। तो आंसर ये वाला भी ठीक है और ये वाला भी ठीक है, नेगेटिव साइन भी साथ है। बुक में इस फॉर्म में आंसर दिया हुआ है और ये वाला आंसर भी क्योंकि हमने टू कॉमन ले लिया है तो इस तरह भी लिखा जा सकता है।
अब क्वेश्चन नंबर थ्री का फोर्थ पार्ट सॉल्व करते हैं। यहाँ हमारे पास है y minus three v over v plus u plus three v और उसके बाद प्लस है u minus five w over u plus five w। तो अब हमने फर्स्ट टर्म के लिए पहले काम करना है। तो फर्स्ट टर्म में देखिए u के साथ क्या प्लस माइनस हो रहा है, थ्री वी। तो अब ये जो u है इसको हम लिखते हैं u is equal to, अब थ्री वी मुझे चाहिए, थ्री वी मैंने पहले ही लिख दिया, अब मल्टीप्लाई करता हूँ इसके साथ फाइव डब्ल्यू। क्यों फाइव डब्ल्यू? क्योंकि दोनों मल्टीप्लाई करूँगा तो थ्री फाइव ज़र फिफ्टीन, तो ये फिफ्टीन आ रहा है और v और w मल्टीप्लाई होगा तो वी डब्ल्यू भी आ रहा है ओवर v प्लस डब्ल्यू। इसको मैंने ब्रेक करके इस फॉर्म में लिख दिया है। अब ये जो थ्री वी है अब u के नीचे लिखूंगा, फिर Componendo Dividendo theorem अप्लाई करूंगा। U over three v is equal to five w over v plus w। अब इसको हम इक्वेशन नंबर वन का नाम दे सकते हैं और जो हमारे पास ये इक्वेशन है इसके ऊपर हम Componendo Dividendo theorem अप्लाई करते हैं तो ये आ जाएगा u plus three v over u minus three v is equal to five w plus v plus w over five w minus v plus w। Bracket ख़त्म कर दें तो five w plus v plus w over five w minus v। अब ये प्लस डब्ल्यू था तो माइनस डब्ल्यू हो जाएगा, तो अब हमारे पास ये आ जाता है five w plus one w, तो ये आ जाएगा six w plus v over five w minus one w four w minus v। तो ये हमारे पास आंसर आया u plus three v over u minus three v का। हमें नेगेटिव वाले जो टर्म है ऊपर चाहिए तो इसके ऊपर हम invertendo theorem अप्लाई करते हैं तो उलट हो जाएंगे, तो u minus three v over u plus three v is equal to, अब फोर डब्ल्यू माइनस वी ऊपर चला जाएगा और सिक्स डब्ल्यू प्लस वी ये नीचे आ जाएगा। इसको हमने इक्वेशन नंबर टू का नाम दे दिया। From equation number one, equation number one में अब हमने क्या करना है, u over five W करेंगे और वहां पर हमारे पास क्या रह जाएगा, three v over v plus w रह जाएगा। कैसे? ऊपर ज़रा नज़र दौड़ाएं, हमें फर्स्ट टर्म के लिए क्या चाहिए? U के साथ प्लस माइनस क्या हो रहा है? फाइव डब्ल्यू प्लस माइनस हो रहा है। तो अब पहले मैंने ये थ्री वी यू के नीचे डिवाइड किया था, अब मैंने फाइव डब्ल्यू को यू के नीचे डिवाइड कर दिया। अब Componendo Dividendo theorem अप्लाई कर दें तो ये आएगा u plus five w u minus five w is equal to three v plus v plus w over three v minus v plus w। अब ब्रैकेट ख़त्म कर देते हैं, three v plus v plus w over three v minus v minus हो जाएगा ये w। अब प्लस माइनस कर देते हैं तो three v plus one v four v plus w over three v minus one v, तो ये आ जाएगा टू वी माइनस डब्ल्यू। तो ये किसका आंसर आया है? U plus five w u minus five w का। लेकिन हमें इसमें भी नेगेटिव वाली टर्म ऊपर चाहिए तो हम invertendo theorem में अप्लाई करते हैं तो ये बन जाएगा u minus five w u plus five w is equal to two v minus w ऊपर चला जाएगा और फोर वी प्लस डब्ल्यू नीचे आ जाएगा। और अब हमने इसको इक्वेशन नंबर थ्री का नाम दे दिया। अब एडिंग, क्योंकि दोनों के दरमियान प्लस साइन है तो इक्वेशन नंबर टू और थ्री को ऐड करेंगे। एक adding equation number two and equation number three. तो लेफ्ट साइड जब ऐड करेंगे तो u minus three v over u plus three v है और थर्ड इक्वेशन की लेफ्ट साइड है u minus five w over u plus five w is equal to. अब जो इसका आंसर आया था इक्वेशन नंबर टू के राइट साइड पे वो हमारे पास है ये वाला four w minus v over six w plus v. अब हम ये वैल्यू यहाँ पर पुट कर देते हैं तो ये आ जाएगा four w minus v over six w plus v. अब प्लस इक्वेशन नंबर थ्री सामने है, इसकी वैल्यू ये राइट साइड पे ये वाली वैल्यू है two v minus w over four v plus w. अब राइट साइड पे इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं तो एलसीएम आ जाएगा six W plus V multiply four V plus W. तो अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो four W minus V multiply four V plus W plus, अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो six W plus V multiply two V minus W. अब ये मल्टीप्लाई करेंगे, फोर डब्ल्यू पहले मल्टीप्लाई होगा इसके साथ, तो ये आ जाएगा सिक्सटीन वी डब्ल्यू और इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो फोर डब्ल्यू स्क्वायर। अब ये माइनस वी मल्टीप्लाई होगा तो माइनस फोर वी स्क्वायर और डब्ल्यू के साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस वी डब्ल्यू। फिर आता है प्लस, अब ये सिक्स डब्ल्यू मल्टीप्लाई होगा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व वी डब्ल्यू इसके साथ मल्टीप्लाई किया, अब इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस सिक्स डब्ल्यू स्क्वायर, अब ये वी मल्टीप्लाई होगा तो प्लस टू वी स्क्वायर और अब ये इस डब्ल्यू के साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस वी डब्ल्यू। तो अब इसके नीचे आ जाएगा six W plus V into four V plus W. अब हमने इनको प्लस माइनस करना है और फिर हमारे पास इसका फाइनल आंसर आएगा। अगर हम देखें यहाँ आ रहा है माइनस फोर वी स्क्वायर और यहाँ पर आ रहा है प्लस टू वी स्क्वायर, तो ये आ जाएगा माइनस टू वी स्क्वायर और उसके बाद देखें सिक्सटीन वी डब्ल्यू माइनस वन तो फिफ्टीन बन जाएगा, फिफ्टीन प्लस ट्वेल्व ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन से ये वन माइनस हो जाएगा तो ट्वेंटी सिक्स, तो प्लस ट्वेंटी सिक्स वी डब्ल्यू और उसके बाद हमारे पास डब्ल्यू स्क्वायर है तो यहाँ पर है फोर डब्ल्यू स्क्वायर और माइनस सिक्स डब्ल्यू स्क्वायर, तो ये आ जाएगा माइनस टू डब्ल्यू स्क्वायर और अब नीचे उसी तरह six W plus V into four V plus W.
तो फाइनल आंसर हमारा आता है माइनस टू कॉमन लेके ये बन जाएगा प्लस वी स्क्वायर, और ये क्योंकि माइनस साइन कॉमन ले लिया है तो ये माइनस बन जाएगा थर्टीन वी डब्ल्यू, ये माइनस प्लस बन जाएगा और ये डब्ल्यू स्क्वायर, और नीचे आ रहा है six W plus V into four V plus W. तो ये है हमारा फाइनल आंसर।